गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं RAVI Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डेटा ट्रांसफॉर्मेशन और data reduction. Data warehouse and data mining subject में हम डेटा क्लीनिंग, डेटा क्लीनिंग पहले पढ़ चुके हैं और डेटा इंटीग्रेशन पढ़ चुके हैं। उसके बाद में ट्रांसफॉर्मेशन और रिडक्शन आता है। डेटा वेयरहाउस में हम लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर करते हैं और डेटा माइनिंग में डेटा वेयरहाउस से नॉलेज को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, डिस्कवर किया जाता है और कोई भी कंपनी है, ऑर्गेनाइजेशन है, वो उस डेटा को एनालाइज करके अपनी जो स्ट्रेटेजी है, अपने जो प्लान है, वो बनाती है। तो डेटा क्लीनिंग के अंदर हम क्या करते हैं कि जब डेटा वेयरहाउस में डेटा स्टोर करते हैं तो डेटा को क्लीन करके डाला जाता है और वहाँ से जब डेटा माइनिंग कर रहे होते हैं तो फिर वापस उसको क्लीन किया जाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारा डेटा उसमें रहता है, इसलिए डेटा को क्लीन करके लेते हैं। उसके बाद में हम डेटा को इंटीग्रेट करते हैं कई सोर्सेज से, डेटाबेस से, डेटा वेयरहाउस से, अलग-अलग जो सोर्सेज है डेटा के वहाँ से। इंटीग्रेट करने के बाद में हम करते हैं ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म करने का मतलब ये है कि जैसे कि इस इमेज में आप देख सकते हो, जो डेटा है वो अनऑर्गेनाइज्ड है, तो इसको एक ऑर्गेनाइज्ड वे में हम ट्रांसफॉर्म करेंगे। जो काम में आने लायक जो फॉर्मेट है उसमें उसको ट्रांसफॉर्म करेंगे। स्टेप वाइज हम देखेंगे क्या-क्या स्टेप्स होती है इसमें। तो डेटा ट्रांसफॉर्मेशन है वो एक प्रोसेस है converting data from one format to another. एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट करने का जो प्रोसेस है उसी को डेटा ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। अब कौन से फॉर्मेट में हम इसको कन्वर्ट करेंगे जो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा समझने में, जिसको हम काम में ले सकते हैं आसानी से, या हम इसको कह सकते हैं कि typically from the format of a source system into the required format. मतलब जो सोर्स जहाँ से हम डेटा ले रहे हैं उसका एक फॉर्मेट है अपना, तो उससे ऐसे फॉर्मेट में कन्वर्ट करेंगे जिसकी हमें ज़रूरत है। यही डेटा ट्रांसफॉर्मेशन होता है। अब डेटा ट्रांसफॉर्मेशन करते क्यों है? ताकि जो हमारी डेटा माइनिंग प्रोसेस है वो एफिशिएंट हो और जो पैटर्न जो हम डिस्कवर करेंगे, फाउंड करेंगे, वो इजी होगा हमारे समझने के लिए। अब डेटा ट्रांसफॉर्मेशन है उसके अलग-अलग तरीके हैं, स्ट्रेटेजीज है। आइए देखते हैं स्टेप वाइज।
फर्स्ट है स्मूथिंग। स्मूथिंग हम क्लीनिंग में पढ़ चुके हैं, कैसे नॉइज है उसको हटाते हैं हम। नॉइज का मतलब जो एरर्स है उसको हटाते हैं, उसको स्मूथिंग बोलते हैं। तो स्मूथिंग का मतलब remove noise from the data, मतलब डेटा के अंदर जो एरर्स है उनको हटाना स्मूथिंग होती है। और इसमें हम टेक्निक्स भी पढ़ चुके हैं, बिनिंग, रिग्रेशन और क्लस्टरिंग। दूसरा जो तरीका है वो एट्रीब्यूट कंस्ट्रक्शन का है या फिर फीचर कंस्ट्रक्शन। इसका मतलब क्या होता है कि कोई नया एट्रीब्यूट अपन बनाते हैं उसके अंदर। टेबल जो हमारे पास पहले से है उसमें हम नया एट्रीब्यूट बना के उसमें एक नया कॉलम ऐड कर देते हैं, जिससे हमारी जो माइनिंग की प्रोसेस है वो ईजी हो जाती है। तीसरा जो तरीका है वो एग्रेशन है, एग्रीगेशन। एग्रीगेशन का मतलब होता है समरी। समरी या एग्रीगेशन ऑपरेशन होता है, वो डेटा पर अप्लाई किया जाता है। इसको एक एग्जांपल से हम समझेंगे कि जो डेली की सेल्स है उसका जो डेटा है उसको हम एग्रीगेट करते हैं ताकि हम मंथली जो सेल्स है उनको कंप्यूट कर सकें और फिर एनुअली ईयरली जो सेल्स है उनको कंप्यूट कर सकें। तो एक समरी हो गई कि हमारे पास सेल्स का डेटा कौन सा है, डेली का है, लेकिन हम वहाँ से उसको समराइज़ करके मंथली भी कर सकते हैं और फिर मंथली वाले को समराइज़ करके ईयरली है जो एनुअली जो टोटल सेल है उसको भी हम देख सकते हैं। नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन में क्या करते हैं कि डेटा है वो एक पर्टिकुलर जो रेंज है उसमें उनको डिवाइड कर देते हैं। अब मान लीजिए जैसे 0.0 से लेके 1.0 तक है डेटा, 0.125 है, 0.345 है, 0.95 है, तो ये जो 0 से 1 के बीच में जो भी रेंज है उसको हम क्या करेंगे, एक रेंज में डिफाइन कर देंगे कि 0.0 से लेकर 1.0, तो ये नॉर्मलाइज हो जाएगा डेटा। डिस्क्रिटाइजेशन, डिस्क्रिटाइजेशन में क्या करते हैं कि जो न्यूमेरिक एट्रीब्यूट होता है, जैसे मार्क्स, आपके जो मार्क्स कितने आ रहे हैं एग्जाम में, उसको एक पर्टिकुलर जो इंटरवल लेवल है उससे हम क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। कि मान लीजिए आपके मार्क्स आ रहे हैं 91 टू 100 के बीच में, कितने भी 91 आ रहे हैं, 95, 94, 96, तो उसको हम क्या बना देंगे, ग्रेड ए। 81 से 90 के बीच में आ रहे हैं, कितने भी मार्क्स आ रहे हैं, तो वो ग्रेड बी हो जाएगा। 71 से 80, मतलब जो इंटरवल है 71 से 80, इसके बीच में कितने भी मार्क्स आए हों, किसी के 71 आ रहा है, किसी के 72 या 79 आ रहा है, तो वो सब किसमें माने जाएंगे, ग्रेड सी में माने जाएंगे। तो ये डिस्क्रिटाइजेशन कर देते हैं।
छठा जो तरीका है वो है concept hierarchy generation for nominal data. अब कंसेप्ट हायरार्की इसमें भी क्या करते हैं कि मान लीजिए आपकी ब्रांचेज, आप बता दो कि कंप्यूटर है, सी एस है, एम ई है, सी ई है, तो उसको हम जनरलाइज करके क्या करते हैं, हायर लेवल पर जो कॉलेज का नाम है, जैसे जीपीसी डूंगरपुर है तो वो कॉलेज का नाम दे देते हैं। या फिर जैसे मान लीजिए आप एड्रेस लिखते हो, उसके अंदर एड्रेस में आप स्ट्रीट का नेम लिखते हो अपने, तो स्ट्रीट का नेम क्या कर देंगे, आपकी सिटी के नाम से कर देंगे। या आप सिटी लिखते हो तो अलग अलग सिटीज़ है तो सिटी को हम रिप्लेस कर देंगे स्टेट से कर देंगे। जैसे आप डिस्ट्रिक्ट लिख रहे हो डूंगरपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा, तो उसको हम क्या करेंगे, राजस्थान कर देंगे। तो ये क्या होता है कि कंसेप्ट हायरार्की जनरेशन होता है नॉमिनल डेटा के लिए। अब डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के बाद में डेटा रिडक्शन। हमने ट्रांसफॉर्म तो कर लिया डेटा को, एक ऐसा फॉर्मेट जो सोर्स से हमने लिया और उसको हमने एक ऐसे फॉर्मेट में ट्रांसफॉर्म किया जिससे हम अच्छे से डेटा है उसको रिट्रीव कर सकते हैं और एनालाइज कर सकते हैं, वो ज़्यादा एफिशिएंट फॉर्मेट है। अब उसके बाद में डेटा रिडक्शन, क्योंकि हमारे पास डेटा बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, अब हम एनालाइज करेंगे तो इतना सारा डेटा है उसको एनालिसिस नहीं कर सकते, हम डेटा को रिड्यूस करना पड़ेगा। तो डेटा को रिड्यूस करना का मतलब है कि हमारे पास इंफॉर्मेशन तो पूरी पूरी रहेगी, इंफॉर्मेशन कोई मिस नहीं होगी, बस डेटा की जो साइज़ है उसको हम कम कर रहे हैं। जैसे इमेजेज होती है, इमेजेज को हम कंप्रेस करते हैं ना, इमेज को हम कैमरे से इमेज लेते हैं तो ज़्यादा साइज़ होती है चार पाँच एम बी का, और उसको हम कंप्रेस करके एक एम बी या कुछ के बी में भी कन्वर्ट कर देते हैं। तो इमेज की जो क्वालिटी है उस पर तो इतना ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है उसमें, लेकिन जो उसकी साइज़ है वो कम हो जाती है। तो डेटा रिडक्शन में हम डेटा की साइज़ को कम करेंगे, क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। डेटा वेयरहाउस में store terabytes of data. Data by warehouse अब बहुत बड़ा साइज होता है और उसमें बहुत सारा डेटा होता है उसके अंदर, तो इसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा अगर पूरे डेटा को हम एनालिसिस करेंगे तो। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि कम टाइम में करना है तो हमें डेटा को क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा, ताकि हम एक छोटे साइज की डेटा है उसको हम काम में ले, क्वालिटी है वो बरकरार रहे अपनी। अब डेटा रिडक्शन की जो स्ट्रेटेजीज है उसमें पहला जो तरीका है वो है data cube aggregation. Again aggregation हमने पढ़ा है कि एग्रीगेशन का मतलब क्या है, समराइजेशन। समरी लिखते हैं ना हम, एक पेज लिखा हुआ है, कोई आर्टिकल है, उसका हमें समरी लिख रहा है तीन चार लाइन के अंदर, तो समरी के अंदर क्वालिटी तो मेंटेन रहती है, वो आ जाता है उसके अंदर एक पेज में पूरा क्या लिखा हुआ है, जबकि उसकी साइज़ कम हो जाती है।
तो एग्रीगेशन जो ऑपरेशन है वो हम अप्लाई किए जाते हैं जब डेटा क्यूब है वो कंस्ट्रक्ट किया जाता है। क्यूब होता है वो थ्री डी में होता है, एक्स वाई जेड तीन एक्सिस होती है। अब आपने टेबल तो पढ़ी है डेटाबेस में, वो टू डी होती है, कॉलम और रो होती है उसमें, लेकिन डेटा के अंदर ए क्यूब के अंदर थ्री डी आ जाता है इसके अंदर। जैसे एक एग्जांपल है, किसी कंपनी के कंप्यूटर हैं, तो कंप्यूटर नंबर ऑफ कंप्यूटर कितने सेल हो रहे हैं वो एक उसका डायमेंशन हो गया। फिर किस सिटी में हो रहे हैं वो एक डायमेंशन हो गया सिटी, और फिर कौन से मंथ में हो रहे हैं तो मंथ वाला एक डायमेंशन हो गया, तो तीन डायमेंशन हो गए। तो टेबल के हम अंदर हम टू डायमेंशन स्टडी कर सकते हैं, क्यूब के अंदर तीन हो जाएँगे कि टोटल नंबर ऑफ कंप्यूटर कितने बिके हैं और वो भी कौन से शहर में कितने बिके हैं और कौन से महीने में कितने कितने बिके हैं, तो तीन डायमेंशन हो गई। तो ये टेक्निक है वो यूज़ करते हैं एग्रीगेट करने के लिए डेटा को सिंपल फॉर्म में। एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि इमेजिन करो कि कोई इन्फॉर्मेशन है हमने गैदर की है हमारे एनालिसिस के लिए, मान लीजिए 2018 से 2020 के बीच की है, तो इसके अंदर हमारे पास इंक्लूड करेंगे हम रिवेन्यू रहेगा कंपनी का एवरी थ्री मंथ्स में, थ्री थ्री मंथ्स में रिवेन्यू है वो कैलकुलेट होता है कंपनी का। They involve us in the annual sales rather than the quarterly average. तो हमें क्या करना है, उसका एनुअल सेल निकालना है, न कि क्वार्टरली। तो हम क्या करेंगे, उसको समराइज करेंगे डेटा को इस तरह से कि जो रिजल्टिंग जो डेटा आएगा वो समराइज रहेगा, जिसमें टोटल सेल्स रहेगी पर ईयर में इंस्टीड ऑफ क्वार्टर्स। तो ये हो गई समराइज करने का डेटा। तो हमारे पास डेटा था तीन तीन महीने की सेल्स का कि कितने कितने कंप्यूटर बिके, लेकिन हमने उसको समराइज करके पूरे साल में कर लिया कि पूरे साल में कितने कंप्यूटर बिके। दूसरा तरीका है डायमेंशनलिटी रिडक्शन। डायमेंशनलिटी रिडक्शन का मतलब क्या हुआ कि जो हमारे पास रिडंडेंट एट्रीब्यूट्स है, रिडंडेंट का मतलब जो मल्टीपल टाइम्स आ रहे हैं जो, उनको हम क्या करेंगे, डिटेक्ट करेंगे और उनको रिमूव करेंगे। तो उससे क्या होगा, हमारे डेटा की जो साइज है वो कम हो जाएगी। अब कौन से एट्रीब्यूट्स उनको रिड्यूस करेंगे, जैसे कि एक तो रिडंडेंट एट्रीब्यूट्स है जो बार-बार रिपीट हो रहा है, ऐसे कॉलम, या फिर ऐसा जिसमें कोई खास जानकारी नहीं है, हमारे मतलब का नहीं है, उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं।
और सिर्फ हम उन्हीं एट्रीब्यूट्स को रखेंगे जो हमारे एनालिसिस के काम के हैं। तो इससे हम क्या करेंगे, जो डेटा साइज है उसको रिड्यूस कर देंगे और ऐसे जो आउटडेटेड रिडंडेंट फीचर्स हैं उनको हम एलिमिनेट कर देंगे, हटा देंगे। अब इसके तरीके हैं हमारे पास। पहला है step wise forward forward selection. Step wise forward selection में क्या करते हैं, हम चालू जो करेंगे वो बिल्कुल खाली सेट ऑफ एट्रीब्यूट से करेंगे। मतलब हम मानेंगे कि हमारे पास शुरू में एक भी एट्रीब्यूट नहीं है। उसके बाद में हम उसमें एक एक सेट है एट्रीब्यूट्स का, एक एक कॉलम है, वो सेलेक्ट करेंगे जो हमारे काम के हैं, जो हमारे काम के एट्रीब्यूट्स हैं उन्हीं को हम सेलेक्ट करेंगे और हमारा जो सेट है उसमें शामिल करेंगे, और जो काम के नहीं है उनको हम शामिल नहीं करेंगे। जैसे हम देखते हैं कि इनिशियल एट्रीब्यूट्स हमारे क्या है, X one, X two, X three, X four, X five, X six. ये तो ओरिजिनल जो सेट है हमारे पास डेटा वेयर हाउस में। अब डेटा माइनिंग करना है, वहाँ पर हमने क्या किया, शुरू में हमारे पास क्या है, खाली है बिल्कुल एट्रीब्यूट सेट। तो स्टेप वन के अंदर हमने एक्स वन लिया, स्टेप टू के अंदर एक्स टू और फिर स्टेप थ्री में एक्स फाइव। तो X one, X two, X five, क्योंकि हमारे को तीन ही एट्रीब्यूट उनकी ज़रूरत है, बाकी जो कॉलम्स हैं उनमें इतनी कोई खास जानकारी नहीं है, इसलिए हम उनको शामिल नहीं कर रहे हैं। तो ये तो फॉरवर्ड सिलेक्शन होता है। फिर एक बैकवर्ड सिलेक्शन भी होता है। फॉरवर्ड सिलेक्शन में क्या था, शुरू में अपने पास कुछ भी नहीं था और हमने एक एक जो काम का है उसको लिया, काम के जो एट्रीब्यूट्स है, कॉलम्स है, उनको हमने छांट लिया। बैकवर्ड सिलेक्शन में क्या करेंगे, एक बार तो हम पूरा का पूरा ले लेंगे और फिर उसमें से जो काम के नहीं है उनको हटाएंगे हम। जैसे यहाँ देखिए, हमने पहले क्या किया, जो हमारे पास ओरिजिनल सेट है एक्स वन से लेकर एक्स सिक्स तक, वो पूरा का पूरा ले लिया कि भाई पूरा का पूरा काम का है। अब इसमें से देखेंगे काम के नहीं है उनको हटा दे जाएंगे। तो पहली स्टेप में हमने किसको हटाया, एक्स सिक्स, ये बिल्कुल काम का नहीं था। फिर हमने देखा कि एक्स फोर भी काम का नहीं है, इसको भी हटा दिया। और फिर देखा कि एक्स थ्री भी काम का नहीं है। ठीक है, तो फॉरवर्ड और बैकवर्ड हो गया। फॉरवर्ड के अंदर क्या होगा कि बिल्कुल खाली सेट रहेगा शुरू में हमारे पास, और जो काम के हैं उनको हम ले लेंगे एट्रीब्यूट्स को, कॉलम्स को। और बैकवर्ड में क्या करेगा, एक बार तो सबको शामिल कर लेंगे और उसके बाद में जो काम के नहीं है उनको हटा देंगे। इसको हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं।
जैसे कॉलेज में एडमिशन होता है तो कट ऑफ जाती है, तो हमारे पास शुरू में एडमिशन हो रहा है तो बच्चे कितने हैं कॉलेज में? ज़ीरो। अब कट ऑफ निकलेगी तो हम क्या करेंगे, जिनके अच्छे परसेंटेज है, जो अच्छे बच्चे हैं उनको हम शामिल करेंगे। तो ये तो क्या हो गया, फॉरवर्ड सिलेक्शन। अब एडमिशन तो हो गया, कॉलेज फुल हो गया, जितने बच्चे हैं वो सारे एग्जाम में बैठेंगे, लेकिन एग्जाम में पास कौन से होंगे, जो अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो हमारे पास थे तो सारे, लेकिन कॉलेज से डिग्री लेके कौन जाएगा, जो बेस्ट है वो, और बाकी जो बचे हुए हैं उनको हम हटा देंगे, बाकी फेल हो जाएँगे, तो वो बैकवर्ड हो जाएगा। और फॉरवर्ड और बैकवर्ड सिलेक्शन उनका कॉम्बिनेशन भी हम काम में ले सकते हैं। इससे हमारा क्या टाइम है वो बच जाएगा और जो प्रोसेस है वो बहुत अच्छा होगा उससे। डेटा को हम कंप्रेस भी कर सकते हैं। उसके लिए हमें क्या एनकोडिंग मैकेनिज्म यूज लेते हैं। जैसे मैंने मैंने इमेज का एग्जांपल दिया था, उसमें हम इमेज को कंप्रेस करते हैं, तो उसमें साइज कंप्रेस करते हैं डिफरेंट एनकोडिंग मैकेनिज्म, इसमें हाफमान एनकोडिंग भी होती है, रन लेंथ एनकोडिंग होती है। तो हम इसको दो तरीके हैं उनमें डिवाइड कर सकते हैं। एक लॉस लेस कंप्रेशन होता है, एक लॉसी। लॉस लेस का मतलब कोई इन्फॉर्मेशन का लॉस नहीं होगा, साइज तो कम कर देंगे लेकिन इन्फॉर्मेशन का लॉस नहीं होगा। तो इसमें जो एनकोडिंग होती है वो रन लेंथ एनकोडिंग होती है। ये हमें अलाउ करती है सिंपल और मिनिमल डेटा साइज रिडक्शन, और ये होता है लॉस लेस डेटा कंप्रेशन। और हमें एल्गोरिथम हम यूज करके उसको ओरिजिनल डेटा है उसको भी वापस बना सकते हैं उससे। एक होता है लोसी कंप्रेशन, जैसे इसमें आता है डिस्क्रीट वेवलेट ट्रांसफॉर्म। तो इसमें क्या होता है, या पीसी आता है, प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस आता है। तो ये कंप्रेशन है तरीके हैं लोसी कंप्रेशन के, जैसे जेपीजी इमेज होती है हमारी, तो ये जो फॉर्मेट होता है वो लोसी कंप्रेशन होता है। लेकिन हम वापस जो ओरिजिनल इमेज है वो लगभग उसके इक्विवेलेंट इमेज हम वापस बना सकते हैं इससे। तो लोसी डेटा कंप्रेशन में क्या होता है, जो कंप्रेस्ड होता है डेटा वो थोड़ा डिफर होता है उससे ओरिजिनल से, क्योंकि कुछ इन्फॉर्मेशन उसमें लॉस हो जाती है। लेकिन हमारे पास काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेशन उसमें रहती है और डेटा काफ़ी हद तक हम उसमें रिड्यूस कर देते हैं। चौथा तरीका है न्यूमरोसिटी रिडक्शन।
न्यूमरसिटी रिडक्शन में क्या होता है कि डेटा है वो रिप्लेस किया जाता है या एस्टिमेटेड किया जाता है अल्टरनेटिव के द्वारा। इसमें जो रिडक्शन टेक्निक है वो एक्चुअल डेटा को रिप्लेस करते हैं मैथमेटिकल मॉडल से या स्मॉलर रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा से। ये इंपॉर्टेंट है only to store model parameter और non parametric method such as clustering, histogram, sampling. फिर तरीका है discretization and concept hierarchy generation. उसमें जो रो डेटा वैल्यू होती है एट्रीब्यूट्स, वो रिप्लेस कर दिया जाता है रेंज से या उसका हायर कंसेप्चुअल लेवल से। इसमें जो टेक्निक्स है डिस्क्रिटाइजेशन में यूज आ रही है उसमें डिवाइड करते हैं एट्रीब्यूट्स को, जिसमें कंटिन्यूस नेचर रहता है डेटा का, उसको हम इंटरवल से रिप्लेस कर देंगे और उसमें जो कांस्टेंट वैल्यू है उनको रिप्लेस कर देंगे लेबल से या स्मॉल इंटरवल से। तो इसमें भी तरीके हैं, टॉप डाउन डिस्क्रिटाइजेशन होता है। इसमें पहले हम कंसीडर करते हैं कपल ऑफ पॉइंट्स, जिनको हम बोलते हैं ब्रेक पॉइंट्स या स्प्लिट पॉइंट्स। तो इससे हम डिवाइड कर देंगे सारी जो एट्रीब्यूट का सेट है उसको, और उसको फिर रिपीट कर देंगे मेथड को एंड तक। और ये नो ये प्रोसेस जो कहलाती है वो टॉप डाउन डिस्क्रिटाइजेशन कहलाती है। तो पूरा सेट है उसको हम पर्टिकुलर इंटरवल्स के अंदर हमने डिवाइड कर दिया। बॉटम अप डिस्क्रिटाइजेशन में होता है कि पहले कंसिडर करते हैं कांस्टेंट वैल्यू, स्प्लिट पॉइंट्स और some are discarded through a combination of neighbourhood values in the interval. That process is called bottom up discretization. Concept hierarchy, concept hierarchy में डेटा की साइज को हम रिड्यूस करते हैं by collecting and then replacing the low level concept. जैसे एज है 43 एज है तो उसको कैटेगरी में डाल देंगे मिडिल एज। अब 60 से ऊपर है उसे सीनियर सिटीजन बोलते हैं। न्यूमेरिक डेटा के लिए जैसे बिनिंग, बिनिंग हम पढ़ चुके हैं पहले, उसमें हम प्रोसेस होती है उसमें चेंज करते हैं न्यूमेरिकल वेरिएबल को कैटेगरियल काउंटर पार्ट्स में, और कैटेगरियल काउंटर पार्ट डिपेंड करता है number of bins specified by user. Histogram analysis होता है, वो भी बिनिंग की तरह ही होता है। वो भी क्या करता है, पार्टीशन करता है वैल्यूज़ को। एट्रीब्यूट एक्स है उसको डिसजॉइंट रेंज होती है, ब्रैकेट्स होता है उसके अंदर। अब ये अलग अलग तरीके हैं। एक जो हिस्टोग्राम का तरीका है वो इक्वल फ्रीक्वेंसी पार्टीशनिंग है। तो इसमें जो पार्टीशनिंग करेंगे हम करेंगे उसकी नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज है, कितनी बार वो डेटा रिपीट हो रहा है उसके आधार पर। एक इक्वल विड्थ पार्टीशनिंग, इस पार्टीशनिंग में वैल्यू है जो फिक्स्ड गैप है उनके बीच में आ रहा है।
जैसे वैल्यू रेंज हो रही है ज़ीरो से बीस के बीच में। क्लस्टरिंग क्लस्टरिंग के अंदर क्या कर देंगे? ग्रुपिंग कर देंगे सिमिलर डेटा की। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे पास जो तरीके डेटा माइनिंग में काम में आ रहे हैं, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन और डेटा रिडक्शन। Thank you.